हेलो दोस्तों, मैं Dr.VED प्रकाश आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही बेसिक टॉपिक जो हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले, अंग्रेजी को जो नई शुरुआत से शुरू कर रहा है उस कंपटीटर के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। और वो टॉपिक है हेल्पिंग वर्ब और टेंसेज में काम आने वाले मेन वर्ब के रूप। टेंसेज की हेल्पिंग वर्ब्स और टेंस में काम आने वाले मेन वर्ब के रूप। दोस्तों, ये कोई नई चीज़ नहीं है। आप टेंसेज की हेल्पिंग वर्ब्स को किसी भी ग्रामर में ढूंढ सकते हैं, इजीली मिल जाएंगी। और कौन से टेंस में मेन वर्ब का कौन सा रूप काम में आता है ये भी आप किसी ग्रामर में ढूंढ सकते हो। लेकिन दोस्तों, मैंने ये मेरे अनुभव के आधार पर बता रहा हूँ कि पिछले 20-22 साल के टीचिंग एक्सपीरियंस के दौरान और खुद के पढ़ने के दौरान मैंने पाया है कि ग्रामर्स में इतने जटिल तरीके से इन बातों को लिखते हैं कि जो नॉविस हैं, जो न्यू लर्नर्स हैं, जो एबेसेडेरियंस हैं, वो एक तरह से एक टेरराइज्ड हो जाते हैं और फिर वो अंग्रेजी को दूर कर देते हैं इस डर से कि उन्हें यही चीज़ याद नहीं हुई तो आगे तो अंग्रेजी कैसे सीख पाएंगे। इसलिए मैं आपके लिए लाया हूँ एक बहुत शॉर्ट ट्रिक कि किस तरह से आप हेल्पिंग वर्ब याद करें और कभी नहीं भूलने के लिए। और दूसरा, टेंस में काम में आने वाले मेन वर्ब के रूपों को आप किस तरह से याद करें। तो लीजिएगा, बिना किसी औपचारिकता के सीधे आते हैं। आज का टॉपिक अपना रहेगा टेंसेस की हेल्पिंग वर्ब्स और टेंसेस में काम में आने वाले मेन वर्ब के रूप। मैं फिर आपको कह देना चाहूंगा कि ये जो टॉपिक है वो हर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले के लिए बेसिक है। मैं चाहूंगा जिनको टेंसेस की हेल्पिंग वर्ब्स याद नहीं है और जिनको ये पता नहीं कौन से टेंस में मेन वर्ब का कौन सा रूप काम में आता है, तो उन्हें ये क्लासेस अनिवार्यतः देख लेनी चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है helping verbs of the tenses, helping verb of the tenses. देखिएगा दोस्तों, अंग्रेजी में तीन टेंस होते हैं जिनके नाम है, पहला है प्रेजेंट, दूसरा है पास्ट और तीसरा है फ्यूचर, जिनको अपन हिंदी में इनका प्रोनाउंसिएशन देखो, प्रेजेंट, प्रेजेंट, मैं इसका प्रोनाउंसिएशन लिख रहा हूं प्रेजेंट। इसका प्रोनाउंसिएशन प्रेजेंट भी होता है, प्रीजेंट भी होता है, लेकिन वो कब होता है? जब ये वर्ड मेन वर्ब का काम करता है। इस वर्ड में नाउन और मेन वर्ब है ना, दोनों के रूप में काम करने की क्षमता है। तो यहां पर ये नाउन है, संज्ञा शब्द है, तो इसका प्रोनाउंसिएशन बोलेंगे प्रेजेंट। दूसरा है पास्ट।
और तीसरा है फ्यूचर, फ्यूचर। ये इनके तीनों वर्ड्स के प्रोनाउंसिएशन है। इनको हिंदी में वर्तमान कहते हैं, वर्तमान। इनके आगे टेंस शब्द जोड़ देंगे तो प्रेजेंट टेंस यानी वर्तमान काल। और यदि पास्ट का होता है भूत, भूत का मतलब होता है बीता हुआ, यहां भूत का मतलब बीता हुआ, बीता हुआ। और तीसरा जो है वो है फ्यूचर, भविष्यत यानी भविष्यत काल। तो दोस्तों बहुत सरल अंदाज में हम इनको ये कह सकते हैं, वर्तमान प्रेजेंट टेंस यानी वह समय जो वर्तमान में चल रहा है, पास्ट टेंस यानी वह समय जो बीत गया है, और फ्यूचर वह समय जो आगे आएगा। ये तीन मूल टेंस होते हैं। अब देखिएगा दोस्तों, प्रत्येक टेंस के चार-चार एस्पेक्ट्स होते हैं या चार-चार पार्ट्स होते हैं या चार-चार भाग होते हैं। बोल दीजिएगा चाहे एस्पेक्ट्स, चाहे पार्ट्स और चाहे भाग। तो इन तीनों टेंसेस के ये चार भाग कॉमन है। देखिएगा कौन सा है। पहला है इनडेफिनट, इनडेफिनट, इसका प्रोनाउंसिएशन देख लीजिएगा, इनडेफिनट, इनडेफिनट। इसका दूसरा नाम सिंपल भी है, S I M P L E, simple. Tense का दूसरा एस्पेक्ट है continuous, C O N T I N U O U S, continuous, जिसका दूसरा नाम प्रोग्रेसिव भी है, P R O G R E S S I V E, progressive. तीसरा है perfect, P E R F E C T. दोस्तों इसका प्रोनाउंसिएशन देखो, परफेक्ट, परफेक्ट। इसका प्रोनाउंसिएशन परफेक्ट भी होता है, लेकिन कब होता है? जब ये मेन वर्ब का, अब इसका ये नाउन शब्द है इसलिए इसका प्रोनाउंसिएशन मैं लिख रहा हूं परफेक्ट, परफेक्ट, पे थोड़ा लंबा है, perfect, perfect, okay. Primary stress इस पे यहां रहेगा, परफेक्ट। और जब ये वर्ब का काम करे, हालांकि यहां ये नाउन है, ये मेन वर्ब का काम करता है, तो इसका प्रोनाउंसिएशन होता है परफेक्ट, परफेक्ट, और फिर ये स्ट्रेस यहां आ जाता है परफेक्ट। यदि कोई इसका प्रोनाउंसिएशन परफेक्ट कर रहा है, इसका मतलब वो वर्ब के रूप में बोल रहा है, राइट। और चौथा प्रकार होता है परफेक्ट कंटीन्यूअस, कंटीन्यूअस। तो दोस्तों ये चार भाग हुए हैं, चार एस्पेक्ट्स हुए हैं प्रत्येक टेंस के। तो यूं मान लीजिएगा तीन मैंने मूल टेंस बताए और प्रत्येक के चार चार भाग हैं, तो दोस्तों टोटल टेंसेस कितने हो गए? बारह टेंसेस। दोस्तों हम बात कर रहे हैं टेंसेस की हेल्पिंग वर्ब्स की, सहायक क्रियाओं की। तो मेरी एक बात को बहुत ढंग से सुन लो दोस्तों, वर्ब हमेशा कर्ता के अनुसार आती है। सबसे पहली बात, क्रिया हमेशा कर्ता के अनुसार आती है, ये तो मेरी पहली बात हुई। दूसरी बात, केवल कर्ता के अनुसार आना पर्याप्त नहीं है। क्रिया आते समय दो आधार ढूंढती है। वो आधार कौन-कौन से हैं, इधर देखिएगा। यानी क्रिया आने से पहले दो आधार देखती है, क्या? एक तो नंबर, नंबर और एक देखती है पर्सन। दोस्तों नंबर को वचन कहते हैं हिंदी में और पर्सन को पुरुष कहते हैं। कहने का मतलब क्रिया आने से पहले कर्ता का नंबर और पर्सन देखती है। अपन सहायक क्रिया निर्धारित करते हैं तो सहायक क्रिया निर्धारित करने से पहले उसका कर्ता देखते हैं, उसका सब्जेक्ट देखते हैं कि सब्जेक्ट कैसा है। और सब्जेक्ट कैसा होने का मतलब कि भाई कर्ता कौन से वचन का है और या कौन से पुरुष का है। दोस्तों कर्ता के दो नंबर होते हैं। अब देखिए दोस्तों, आप ये फील कर रहे होंगे कि सर कहां हेल्पिंग वर्ब बताने चले थे और कहां वचन और इनकी तरफ, क्योंकि ये शब्द हैं वो हेल्पिंग वर्ब बताने के आधार होंगे। नंबर, वचन के दो प्रकार, एक तो होता है सिंगुलर, इसका प्रोनाउंसिएशन देखना, या तो आप सिंगुलर बोलो या सिंगुलर, दो प्रोनाउंसिएशन, या तो स पर जोर देके बोल रहे हो तो बोलो सिंगुलर या सिंगुलर। सिंग, ये वर्ड बना है सिंगल से, सिंगल का मतलब होता है एक, यानी ऐसा कर्ता जो संख्या में एक हो या एक की संख्या दर्शाता है वो सिंगुलर नंबर है, सिंगुलर नंबर सब्जेक्ट, इसको कहते हैं सिंग, सिंगुलर और नंबर, एक वचन, एक वचन। सिंगुलर का मतलब एक और नंबर का मतलब वचन, तो एक वचन। अब इसके आगे सब्जेक्ट जोड़ देंगे, सिंगुलर नंबर सब्जेक्ट, तो इसका मतलब होगा एक वचन कर्ता। दोस्तों इसमें तीन नाम हैं, <coughs> सिंगुलर, नंबर, सब्जेक्ट, इसलिए एक वचन कर्ता को हम छोटे रूप में एस एन एस लिखेंगे, एस एन एस। जहां भी मैं एस एन एस लिखूं तो मान लो सर एक वचन कर्ता की बात कर रहे हैं। इसी तरह से आगे बढ़िएगा, कर, कर्ता का दूसरा नंबर होता है प्लूरल। प्लूरल का मतलब होता है बहु, यानी एक से ज्यादा, एक से ज्यादा। तो जहां एक से ज्यादा की संख्या होती है, दो या दो से अधिक की संख्या होती है, तो वो कर्ता प्लूरल माना जाता है। क्या माना जाता है? प्लूरल। तो अब देखिएगा, प्लूरल नंबर सब्जेक्ट, बहुवचन कर्ता, तो इसमें तीन नाम आए हैं, पी N S. तो बहुवचन कर्ता को छोटे रूप में अपन क्या कहेंगे? P N S. तो जहां भी मैं पी एन एस की बात करूं तो मान लो सर किसकी बात कर रहे हैं? बहुवचन कर्ता की, क्योंकि बार बार मुझे एक वचन कर्ता बहुवचन कर्ता ये नहीं लिखना पड़े, इसलिए मैंने शॉर्ट में बता दिया है। एक वचन कर्ता के लिए मैं काम में लूंगा एस एन एस और बहुवचन कर्ता के लिए लूंगा मैं पी एन एस। दोस्तों मेरी बहुत काम की बात सुन लीजिएगा, प्रेजेंट और पास्ट टेंस दो ऐसे टेंस हैं जिनमें क्रिया कर्ता के नंबर के अनुसार आती है। प्रेजेंट और पास्ट टेंस दो ऐसे टेंस हैं और जिनके सारे भागों में, है ना, मैं पूरे टेंसेस की बात करती, मैंने कोई स्पेसिफिक उसके एस्पेक्ट या पार्ट की बात नहीं करी है। मैंने कहा है प्रेजेंट और पास्ट टेंस दो ऐसे टेंस हैं जिनमें सहायक क्रिया किसके अनुसार आती है? कर्ता के नंबर के अनुसार आती है, वचन के अनुसार आती है। और एकमात्र टेंस बच गया फ्यूचर टेंस, जिसमें क्रिया कर्ता के पर्सन के अनुसार आती है। तो इधर बात कर ली अपने नंबर की, अब अपन बात करेंगे पर्सन की। दोस्तों अंग्रेजी में तीन पर्सन होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन बोलने वाला होता है, सेकंड पर्सन सुनने वाला होता है, और फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन जिस किसी के बारे में बात करते हैं वो थर्ड पर्सन होता है। और ऐसा माना जाता है कि वो वहां पर उपस्थित नहीं होता है। क्लियर है बात? दोबारा देख लीजिएगा। फर्स्ट पर्सन कौन है? बोलने वाला, स्पीकर। सेकंड पर्सन कौन होता है? यानी फर्स्ट पर्सन जिससे बात कर रहा है, जिसको अपनी बात कह रहा है, यानी लिसनर या ऑडियंस। तो फर्स्ट पर्सन क्या हो गया? मैं लिख रहा हूं स्पीकर, लिख देता हूं आपकी सहायता के लिए, speaker. Second person L I S T E N E R, listener कह दीजिएगा, या दोस्तों दूसरा नाम audience, A U D I E N C, audience यानी श्रोता या सुनने वाला। और थर्ड पर्सन कौन होता है? फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन दोनों जो जिससे मिल, जिसके बारे में बात करते हैं और जो संभवतः वहां पर उपस्थित नहीं होता है, उसको हम थर्ड पर्सन कहते हैं, राइट। तो दोस्तों अब मान, अब देखेंगे अपन कि इन फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, फर्स्ट पर्सन में दो सब्जेक्ट होते हैं, आई और वी। बस फर्स्ट पर्सन में दो सब्जेक्ट होते हैं, क्योंकि बोलने वाला व्यक्ति जो भी है वो यदि एक वचन है तो अपने आप को कहेगा मैं, और यदि एक ग्रुप को शामिल करके बात कहेगा तो कहेगा वी। भाई अकेले के लिए कहेगा मैं, और अपने ग्रुप को शामिल करते हुए कहेगा कि भाई हम। तो आई और वी क्या है? दोनों फर्स्ट पर्सन है। सेकंड पर्सन में एक ही करता है केवल, यू। ये यू एक, एक व्यक्ति के लिए भी यू आता है और एक से ज्यादा व्यक्तियों के लिए भी यू आता है। थर्ड पर्सन में चार सब्जेक्ट हैं, ही, ही पुल्लिंग के लिए, सी स्त्रीलिंग के लिए, it neuter के लिए, नपुंसक जिसको बोलते हैं, है ना, नॉन लिविंग थिंग, नॉन लिविंग थिंग, निर्जीव चीज या इनएनिमेटेड थिंग, उनको अपन क्या कहते हैं? न्यूट्रल जेंडर कहते हैं। और चौथा दे, ये कॉमन जेंडर है या बहुवचन। कॉमन जेंडर या किसी भी इन ऊपर वाली चीजों का बहुवचन है तो वो दे हो जाएगा। बहुत सारे ही मिल जाएंगे तो अपन उनको दे कहेंगे, बहुत सारी सी मिल जाएंगे तो भी उनको दे कहेंगे, यानी ये बहुवचन है और ये कॉमन जेंडर है। तो तीन पर्सन हो गए। अब देखना यह है कि फ्यूचर टेंस में क्रिया कर्ता के पर्सन के अनुसार आएगी। सहायक क्रिया का चयन करोगे ना फ्यूचर टेंस में आप, तो आप ये देखोगे कि भाई कर्ता का पर्सन कैसा है, यानी कर्ता कौन से पर्सन का है। फर्स्ट पर्सन है तो अलग सहायक क्रिया होगी, सेकंड और थर्ड पर्सन है तो अलग सहायक क्रिया होगी। तो ये तो साथियों मैंने आपको बता दिए, कर्ता नंबर में बांटेंगे तो कितने नंबर हो गए और पर्सन में बांटेंगे तो कितने नंबर हो गए, ठीक है। और ये बताना इसलिए जरूरी था क्योंकि सहायक क्रिया किसके अनुसार आती है? कर्ता के अनुसार आती है, और कर्ता के भी किसके अनुसार आती है? नंबर और पर्सन के अनुसार, वचन और पुरुष के अनुसार आती है। तो लीजिए साथियों, अब अपन शुरू करते हैं टेंसेस की सहायक क्रियाओं के बारे में। मैं शुरू करता हूं सबसे पहले प्रेजेंट। आपको रटना नहीं पड़ेगा, केवल समझना पड़ेगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है दोस्तों, प्रेजेंट इंडेफिनिट ये पहला टेंस हुआ अपना। इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है, देखना एक के ढंग से समझ लोगे तो सारी। इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है डज। अब डज के आगे देखो मैंने कोष्टक में क्या लिखा है, एस एन एस। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि कर्ता एक वचन हुआ तो हेल्पिंग वर्ब डज काम में लेंगे। कोमा लगा दी मैंने, और डू किसके साथ आएगा? पी एन एस, यानी कर्ता यदि बहुवचन हुआ, बहुवचन हुआ तो हेल्पिंग वर्ब do काम आएगी, है ना, बहुवचन कर्ता के साथ डू काम आएगी। ये प्रेजेंट टेंस हो गया, राइट। लेकिन दोस्तों बहुत ढंग से सुन लो ये बात मेरी, बहुत ढंग से सुन लो ये बात। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस और पास्ट इंडेफिनिट टेंस दो ही ऐसे टेंस हैं अंग्रेजी में जिनके साधारण वाक्यों में कभी भी सहायक क्रिया का प्रयोग नहीं होता। I repeat, आपके लिए मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, प्रेजेंट इंडेफिनिट और पास्ट इंडेफिनिट दो ही ऐसे टेंस हैं जिनके साधारण वाक्यों में सहायक क्रिया काम में नहीं आती। और दोस्तों जहां भी आप साधारण वाक्य में do, does, did का प्रयोग देखो, क्योंकि डू और डज प्रेजेंट इंडेफिनिट की हेल्पिंग वर्ब है, did past indefinite tense की हेल्पिंग वर्ब है। जहां भी आप साधारण वाक्य में do, does, did देखो तो मान लो कि वो हेल्पिंग वर्ब नहीं है, वो हेल्पिंग वर्ब बिल्कुल नहीं है, वो कुछ और है, और उसकी बात मैं आपको आगे बताऊंगा कि वो क्या है, ठीक है। तो याद कर लो, दो ऐसे टेंस है, प्रेजेंट इंडेफिनिट और पास्ट इंडेफिनिट, जिनके साधारण वाक्यों में, जिनके अफर्मेटिव वाक्यों में, जिनके पॉजिटिव वाक्यों में, चाहे आप साधारण कह दो, अफर्मेटिव कह दो, पॉजिटिव, उनमें सहायक क्रिया का प्रयोग नहीं करना है। पर चूंकि और सेंटेंस है इंटरोगेटिव या नेगेटिव, उनमें तो आती है। चलो अब बात करते हैं, देखना दूसरा टेंस प्रेजेंट ही रहेगा, भाग दूसरा ले लो कंटिन्यूअस, उसका दूसरा एस्पेक्ट क्या होगा? कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब हो प्रेजेंट कंटिन्यूअस की इज, है ना, इज, इज किसके साथ आएगी? एस एन एस के साथ। फिर आ जाओ आर, आर किसके साथ आएगी? पी एन एस के साथ, और, और एम आई के साथ, आई के साथ, आई के साथ हमेशा एम आता है। यानी दोस्तों ये रट लो इस बात को, एम अंग्रेजी में बना है तो वो आई के लिए बना है, एम केवल आई के लिए बना है और एम कहीं भी नहीं आता अंग्रेजी में, कहीं भी नहीं आता आई को छोड़ करके। तो इज, आर, एम तीनों हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की होगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आ, तीसरा टेंस प्रेजेंट ही रहेगा, मूल टेंस, एस्पेक्ट कौन सा लेंगे? परफेक्ट। तीसरा परफेक्ट, तो इसकी helping verb has S N S के साथ, है ना, और have, H A V E, have किसके साथ आएगा? पी एन एस के। अर्थात कर्ता यदि एक वचन होगा तो हेल्पिंग वर्ब हैज आएगी, कर्ता बहुवचन होगा तो हैव आएगी। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसकी चौथी हेल्पिंग वर्ब यहां बताना उचित नहीं समझूंगा, पर चूंकि मुझे एक बार बतानी है इसलिए मैं अभी बता दूं, फिर आगे नहीं बतानी पड़ेगी। ध्यान से सुन लो मेरी बात को दोस्तों, ट्रिक की बात है ये। किसी भी टेंस की, किसी भी टेंस के परफेक्ट भाग की जो हेल्पिंग वर्ब है ना, उसके आगे बीन जोड़ने से वो परफेक्ट कंटिन्यूअस की बन जाएगी। किसी भी टेंस के परफेक्ट भाग की जो हेल्पिंग वर्ब है ना, उसमें आपको बीन जोड़ना है तो वो ऑटोमेटिक किसी बन जाएगी, परफेक्ट कंटिन्यूअस की बन जाएगी, चाहे प्रेजेंट की बात हो, चाहे पास्ट की बात हो, चाहे फ्यूचर की बात हो। तो मैं यही बता दूं आपको, फिर आगे नहीं बतानी पड़े। तो चौथा है टेंस प्रेजेंट ही रहेगा, उसका चौथा एस्पेक्ट कौन सा लेंगे अपन? Perfect continuous. Perfect continuous. दोस्तों इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या होंगी आप बता पाएंगे आराम से। अब हैज बीन, हैज बीन ये किसके साथ आएगा? एस एन एस के साथ। और हैव बीन, हैव बीन ये पी एन एस के साथ आ जाएगा।
ठीक है दोस्तों, अब आप इसमें यह देखोगे, मैं आपको कई बार ऑपरेटर ऑपरेटर आगे की क्लासेस में बहुत बार बोलूँगा मैं ऑपरेटर शब्द। दोस्तों क्या होता है, किसी भी सहायक क्रिया का पहला शब्द ऑपरेटर कहलाता है और ये ऑपरेटर बहुत बड़ी चीज का नाम है। आगे की ग्रामर की सभी इकाइयों में ये बार बार आएगा ऑपरेटर ऑपरेटर, तो आप समझ जाना हेल्पिंग वर्ब का पहला शब्द ऑपरेटर कहलाता है। और दोस्तों जिस हेल्पिंग वर्ब में है ही एक ही शब्द, जैसे इज में एक ही शब्द है, आर में एक ही शब्द है, तो जिस हेल्पिंग वर्ब में एक ही शब्द है या जो हेल्पिंग वर्ब केवल एक ही शब्द से बनी है तो वो अपने आप में ही ऑपरेटर ही है। यहां तो इस हेल्पिंग वर्ब के बारे में मैं ये कहूँगा कि हैज तो ऑपरेटर हो गया और बीन हेल्पिंग वर्ब का शेष भाग हो गया। ठीक है, ये सेंटेंस स्ट्रक्चर में भी मैंने बहुत डिटेल से समझाया है। मैं समझ रहा हूं कि इन सब चीजों को समझने के बाद आपको अंग्रेजी में बेसिक्स के बारे में आपको कोई टेंशन नहीं रहेगी। तो ये हुई प्रेजेंट टेंस की हेल्पिंग वर्ब। प्रेजेंट टेंस के चारों एस्पेक्ट्स, इंडेफिनिट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। ठीक है दोस्तों, तो अब अपन आगे बढ़ते हैं इसी बात को लेकर के, मतलब पास्ट टेंस की। दूसरा है पास्ट टेंस, मूल टेंस ले लिया अपन ने पास्ट, और उसका, उसका पहला भाग कौन सा लिया है? पहला भाग अपन ने लिया है इंडेफिनिट। इंडेफिनिट, इंडेफिनिट। दोस्तों इसकी एक ही हेल्पिंग वर्ब है, क्या? डिड। तो जब हेल्पिंग वर्ब ही एक ही है तो एस एन एस और पी एन एस दोनों के साथ एक ही आएगी। तो मैं इसको लिख दूँ एस एन एस व पी एन एस, है ना, दोनों के साथ, दोनों के साथ। ठीक है दोस्तों, आगे लो, टेंस पास्ट ही रहेगा, भाग उसका कौन सा लेंगे, दूसरा एस्पेक्ट है उसका कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस। इसके कंटिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब देखना, वॉज, ये एस एन एस के साथ, इसको समझने की जरूरत है, थोड़ी सी ध्यान देना है। एस एन एस के साथ, एक वचन के साथ, तथा दोस्तों आई के साथ भी, आई के साथ भी वो जी आएगा, आई के साथ भी वो जाएगा। और वर, वर किसके साथ आएगा? पीएनएस के साथ। दोस्तों यहाँ मैं एक बात की चर्चा यही करना चाहूँगा, चूँकि अपने को तो इसको <clears throat> पढ़ते पढ़ते बहुत आगे तक जाना है, ये तो अपनी बेसिक क्लास है, इसलिए मैं अभी आपको ये बात बताना चाहूँगा ताकि अगले पॉइंट पर जाकर के आपको वो बात क्लियर भी हो जाए, रिपीट हो जाएगी वहाँ। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये बात कोई कह दे कि साहब आई के साथ तो वो जी आता है हमेशा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। ऐसे बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस आएँगी जहाँ आई के साथ वर भी आता है, लेकिन आई के साथ वर कहाँ आएगा, अभी रट लो इस चीज को। जहाँ भी अनरियल चीज होगी, अवास्तविक चीज, इमेजिनरी और अनरियल चीज होगी, तो चाहे आई हो चाहे कर्ता एक वचन हो, वर आएगा उसके साथ। ध्यान से सुन लो मेरी बात को दोस्तों, जहाँ भी काल्पनिक कोई बात आएगी या काल्पनिक को इमेजिनरी बोलते हैं या अवास्तविक को अनरियल बोलते हैं, जहां भी ऐसी कोई बात है तो वहां आई के साथ हो और चाहे एक वचन हो उसके साथ वर आएगा। मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं अवास्तविक और इमेजिनरी बात का। जैसे काश मैं पक्षी होऊं तो आकाश में उड़ूं, काश मैं पक्षी होऊं, यह बोलने वाले की एक कल्पना है। या दूसरा, वह ऐसे चल रही है मानो रानी हो, वह ऐसे चल रही हो मानो रानी हो, तो रानी है तो नहीं ना, तो फिर आपको यही करना पड़ेगा कि she is walking as if she were a queen. She के साथ मैंने क्या लगाया है, वर लगाया है। तो दोस्तों सामान्यतः एक वचन तथा आई के साथ वो जाता है और बहुवचन के साथ वर आता है, लेकिन ऐसा कोई हार्ड फास्ट नहीं है कि आई के साथ हमेशा वो जी आता है, आई के साथ सिचुएशन के अनुसार वर भी आ सकता है। ओके, टेंस पास्ट ही रहेगा दोस्तों। तीसरा इसका पार्ट जो है वो होगा परफेक्ट। इसकी हेल्पिंग वर्ब है हैड, हैड। और दोस्तों ये चूंकि एक ही हेल्पिंग वर्ब है इसलिए दोनों के साथ यही आएगी, एस एन एस व पी एन एस के साथ ये क्या आ जाएगी, हैड ही आएगी। अब दोस्तों चौथा पास्ट टेंस पास्ट ही रहेगा और भाग इसका रहेगा परफेक्ट कंटिन्यूअस। लेकिन दोस्तों अब मुझे बतानी नहीं पड़नी चाहिए आपको ये बात कि इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या होगी। कह दो सर आपने बता दिया था कि परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब के आगे बीन जोड़ते ही वो परफेक्ट कंटिन्यूअस की बन गई, तो मुझे लिख देना चाहिए हैड और बीन। लो दोस्तों एस एन एस और पी एन एस की, क्योंकि ये तो एक ही हेल्पिंग वर्ब है, यद्यपि ये बनी हुई दो शब्दों से है लेकिन है एक ही हेल्पिंग वर्ब जिसमें हैड क्या है, ऑपरेटर है। आप बोलना सीखें दोस्तों, हैड ऑपरेटर है और बीन हेल्पिंग वर्ब का शेष भाग है, ताकि स्ट्रक्चर में फटाफट आप समझ पाओ इसको। ये हुई पास्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब्स। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, फ्यूचर टेंस। तीसरा टेंस है फ्यूचर। तीसरा टेंस है फ्यूचर, जिसका पहला अपन भाग लेते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट। दोस्तों इसका पहला भाग लेते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट या सिंपल फ्यूचर। दोस्तों एक चीज की मैं फिर रिक्वेस्ट करूंगा आपको, यद्यपि इंडेफिनिट और सिंपल एक ही चीज होती है, ठीक है, लेकिन बोलते समय ऐसे बोला जाता है, यदि आप सिंपल वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हो तो उसको तो टेंस से पहले बोलो सिंपल फ्यूचर, और यदि इंडेफिनिट बोलना चाह रहे हो उसको बाद में बोलो फ्यूचर इंडेफिनिट, राइट। तो अब देखना है इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या है। इसकी हेल्पिंग वर्ब है शैल और विल, ये दो हेल्पिंग वर्ब है दोस्तों। अब देखो दोस्तों, मैंने आपको पहले भी कहा था कि फ्यूचर टेंस की हेल्पिंग वर्ब कर्ता के पर्सन के अनुसार आती है। प्रेजेंट टेंस में और पास्ट टेंस में अपने कर्ता के वचन की बात की थी कि एक वचन करता है तो ये आएगी, बहुवचन करता है तो, लेकिन फ्यूचर टेंस में अब अपन नंबर की बात नहीं करेंगे, अपन पर्सन की बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो शैल आएगा फर्स्ट पर्सन के साथ, यानी फर्स्ट पर्सन में बोलते आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि सर आई और वी की बात करें, क्योंकि फर्स्ट पर्सन में कितने कर्ता हैं, दो हैं। तो ये मान लीजिएगा कि आई फर्स्ट पर्सन, या इसी को दूसरे रूप में मैं क्या कर दूं, आई व वी के साथ क्या आएगा, शैल आएगा। ठीक है दोस्तों, फिर है सेकंड पर्सन, सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ, यानी बाकी सभी के साथ यूं कह दो, कई जगह ग्रामेरियंस लिखते हैं बाकी सभी के साथ, तो ठीक है, बाकी कौन सा बच गया, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, उसके साथ क्या आएगा, उसके साथ विल आ गया। अब इसमें क्या आ गया, सेकंड यू आ गया सेकंड पर्सन में, यू और वही ही, सी, इट और दे, जैसा कि मैंने पिछले पेज पर भी आपको बता दिया था। किसी भी व्यक्ति, एक बात और सुन लो दोस्तों, किसी भी व्यक्ति और स्थान का नाम हमेशा थर्ड पर्सन होता है। किसी भी व्यक्ति, किसी भी स्थान, स्थान चाहे छोटे से छोटी जगह हो, छोटी से छोटी जगह, उससे लेकर के बड़े से बड़े राष्ट्र देश तक की बात हो, वो भी स्थान का नाम है, उसका वो थर्ड पर्सन है। और किसी का भी नाम, किसी भी व्यक्ति का नाम, वो भी क्या होता है, थर्ड पर्सन होता है। ये अच्छे से याद रखना। तो उन सब के साथ क्या आएगा, विल आएगा। दोस्तों मैं यहां एक बात आपको और क्लियर करना चाहूंगा, जिसको आपको बहुत ध्यान से सुननी है। सामान्य अर्थ में फर्स्ट पर्सन के साथ शैल आता है और सामान्य अर्थ में सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ विल आता है। यह मैं सामान्य अर्थ की बात कर रहा हूं दोस्तों। सामान्य अर्थ का मतलब यह होता है, मैंने सामान्य अर्थ बोल दिया फिर नहीं समझे। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जो बात कहनी है वैसे ही शब्दों का इस्तेमाल करना, या जैसे शब्द हैं उनके वैसे ही अर्थ लगाना, यानी जैसे शब्द और वैसे ही बात का अर्थ निकले, ये उसका साधारण अर्थ है, सामान्य अर्थ है। और सामान्य अर्थ में हम आई के साथ, आई और वी के साथ शैल लगाएंगे। लेकिन दोस्तों शब्द कुछ है, अर्थ कुछ है, या यूं कह दें कि जब कोई बात साधारण अर्थ से दूर जा रही हो, साधारण अर्थ से दूर जा रही हो, तो वहां वो सामान्य फ्यूचर नहीं होता, वो कलर्ड फ्यूचर होता है। दोस्तों फ्यूचर टेंस को भी दो भागों में बांटते हैं, एक तो ऑर्डिनरी फ्यूचर, एक कलर्ड फ्यूचर। मैं क्यों बखान कर रहा हूं ये ऑर्डिनरी फ्यूचर और कलर्ड फ्यूचर का, इसलिए कर रहा हूं कि ये अपने को फिर ये कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं, ये पूंछ पकड़ के नहीं बैठना है कि भाई फर्स्ट पर्सन के साथ शैल आएगा और सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ विल आएगा, नहीं, ये वाइस वर्सा भी होते हैं, यानी फर्स्ट पर्सन के साथ विल आ जाता है और सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ शैल आता है, लेकिन कहां आता है वो बात समझनी है।
दोस्तों जब सामान्य अर्थ है, सामान्य अर्थ का मतलब कि भाई जैसे आप शब्द बोल रहे हो उस, उन शब्दों का वैसा का वैसा अर्थ लगा रहे हो तो इसका सामान्य अर्थ है। लेकिन शब्द अर्थ शब्दों से परे जा रहा है तो वो कलर्ड फ्यूचर है। मैं छोटे से उदाहरण के साथ कहूंगा कि जैसे मैं आपसे कल मिलूंगा, ठीक है, एक तो ये बात, तो आप किसी को ये कह रहे हो कि मैं आपसे कल मिलूंगा, एक आप कह रहे हो मैं कल मिलूंगा तेरे से, इसका मतलब आप धमकी दे रहे हो। तो अब इस धमकी को तो आपने हिंदी के वाक्य में तो जोर दे करके या इशारा करके या अपने चेहरे की भाव भंगिमा दिखा कर कह दिया, अंग्रेजी में आप लिख करके ये कैसे बताओगे कि इस वाक्य में इस अर्थ, इसमें धमकी दी गई है और इसमें साधारण अर्थ है। ये पता चलेगा कलर्ड फ्यूचर में दिखाने से ही। कलर्ड फ्यूचर का मतलब कि आप जहां आई के साथ विल लगा दोगे तो अगला सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि साधारण अर्थ नहीं, क्योंकि आपने हेल्पिंग वर्ब क्या कर दी, बदल दी। इसी तरह से आपने सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ यदि शैल का प्रयोग कर दिया तो देखने वाला यह समझेगा कि बात कुछ ना कुछ गड़बड़ है, गड़बड़ है, या तो कोई धमकी है या कोई हंड्रेड परसेंट प्रॉमिस है या डिटर्मिनेशन है। जो भी कलर्ड फ्यूचर में जो जो भाव होते हैं मैं आपको बाद की क्लासेस में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल मुझे आपको इतना ही बताना है कि यही नहीं पूंछ पकड़ के बैठ जाना है कि भाई फर्स्ट पर्सन में शैल आता है और इनमें ये, ये आपस में वाइस वर्सा हो सकती हैं, पर वो होंगी कब, जब फ्यूचर होगा या मोडेलिटी शो करेंगे। ओके दोस्तों, तो ये फ्यूचर सिंपल टेंस की हेल्पिंग वर्ब्स। अब चलो दोस्तों, टेंस तो फ्यूचर ही रहेगा, हेल्पिंग वर्ब फ्यूचर और उसका जो आस्पेक्ट है वो दूसरा हो जाएगा, कौन सा, कंटिन्यूअस। तो इसमें और कुछ नया नहीं जुड़ना, केवल अपने को इनके आगे बी जोड़ना है। तो हेल्पिंग वर्ब होगी शैल बी और will be. Shall be वही किसके साथ आएगी, फर्स्ट पर्सन के साथ। मैं केवल सामान्य अर्थ की बात कर रहा हूं दोस्तों, सामान्य अर्थ में फर्स्ट पर्सन के साथ शैल बी और बा, ए, बाकी के साथ will be, second और थर्ड पर्सन के साथ। ओके, अब मुझे ये लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। मैं बात करता हूं अब टेंस फ्यूचर ही रहेगा और उसका भाग होगा तीसरा perfect. Perfect, P E R F E C T, perfect. दोस्तों इसकी हेल्पिंग वर्ब है शैल हैव और विल हैव, मतलब इसमें हैव जुड़ जाएगा और will have, will have, will have, shall have और will have. Shall, shall एक शैल और विल सेम है और पर्सन भी सेम रहेंगे, कोई चेंज नहीं होना, ठीक है दोस्तों। और अब मुझे लगता है चौथी की लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फ्यूचर परफेक्ट और कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस इसकी क्या हेल्पिंग वर्ब्स हो जाएंगे दोस्तों? Shall have been, will have been, shall have been और विल हैव बीन, जिनमें दोस्तों शैल और विल तो ऑपरेटर होंगे और हैव बीन हेल्पिंग वर्ब के शेष भाग होंगे, बचे हुए हेल्पिंग वर्ब होंगे। तो दोस्तों ये हुई टेंसेस में काम आने वाले हेल्पिंग वर्ब, यानी कौन से टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या है। दोस्तों मैं इनको सम अप करता हूं दोबारा। टेंस तीन होते हैं, प्रत्येक टेंस के चार एस्पेक्ट्स होते हैं, इंडेफिनिट या सिंपल कह दो, कंटिन्यूअस या प्रोग्रेसिव कह दो, तीसरा परफेक्ट और चौथा परफेक्ट कंटिन्यूअस। तीन मूल टेंस होते हैं, प्रत्येक टेंस के चार भाग होते हैं, चार तिये बारह टेंसेज हो गए। दोस्तों इनकी हेल्पिंग वर्ब को याद करने का आधार यह है कि क्रिया हमेशा कर्ता के अनुसार आती है, क्रिया आने से पहले कर्ता का पर्सन और नंबर देखती है। दोस्तों प्रेजेंट और पास्ट टेंस ऐसे दो टेंस है जिनमें क्रिया कर्ता के नंबर के अनुसार आती है और फ्यूचर टेंस ऐसा है जिसमें क्रिया कर्ता के पर्सन के अनुसार आती है। दोस्तों नंबर दो तरह के होते हैं, सिंगुलर नंबर और प्लूरल नंबर। सिंगुलर का मतलब वो जो एक संख्या में होता है, प्लूरल यानी दो या दो से अधिक। ठीक है दोस्तों, और पर्सन तीन होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और third person. First person speaker होता है, सेकंड पर्सन लिसनर होता है और थर्ड पर्सन, फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन जिसके बारे में बात करते हैं वो थर्ड पर्सन होता है। ऐसा माना जाता है कि वो वहां पर बोलते उपस्थित नहीं होता। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट पर्सन में दो सब्जेक्ट होते हैं, आई और वी। सेकंड पर्सन में एक सब्जेक्ट होता है यू, थर्ड पर्सन में चार, ही, सी, इट और दे। दोस्तों मैंने बताया है कि किसी भी व्यक्ति का और स्थान का नाम थर्ड पर्सन है, और फिर मैंने एक एक करके सारे टेंसेस की हेल्पिंग वर्ब आप तक पहुंचा दी है। दोस्तों मुझे विश्वास है आप तक ये बात पहुंच गई होगी, और बस आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों, बाय।